हालो एब्रीवन मैसल फुलकिश शर्मा एम्दा फाइनल यह एंबीबेस स्टुडेंट तो आज के इस वीडियो में आपने बात करेंगे तीन इंपॉर्टेंट चीजियों के बारे में जो एड्मिट कार्ड रिलीज होने के बाद में स्टुडेंट को फेस करनी पड़ रही है सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज आपको एड्मिट कार्ड में एंट्री कैसे करनी है कौन सी एंट्री आपको एक्जामनेशन हौल में जाने से पहले करनी है कौन सी आपको एक्जाम के दौरान करनी है फोटो कहां पे चिपकानी है कौन सी चीज आपको ब्लैंक छोड़न तो उसका solution के बारे में बात करेंगे तीसरी चीज आपको कौन-कौन से documents लेके जाने है आपको पता है कौन-कौन सी चीज अलाओ नी है mobile अलाओ नी है, watch अलाओ नी है ये सबको पता है, कौन सी चीज ले जाना जरूरी है एक भी चीज मिस होई तो आपको exam नी देने दिया जाएगा वो सारी चीजे मैं आपको बताऊँगा तो सबसे पहले मैं आपको आगया हूँ आपको admit card आपको दिख रहा होगा इसमें मैंने आपको personal details मैंने hide कर ली है ठीक है, personal details hide करने के बाद में अभी आपको दिख रहा है admit card आपको time दिख रहा है, जो reporting time है, सबका अलग अलग है इसमें आपको 11 बजे का reporting time है आपका कुछ भी हो सकता है, साड़े 11, 12, 12, 12, कुछ भी हो सकता है ठीक है, जो last gate close हो जाएगा, वो आपका हो जाएगा देड़ बजे ठीक है, इसके बाद में main important चीज़े यहां पर है देखो, इसमें आपको last 14 days में कोई से symptom आया है यह पूछा है, fever, cough, breathlessness, sore throat, body ache या फिर कोई और symptom आपको आया है क्या तो मैं यह गहूँगा कि अगर आपको नहीं आया है कोई भी symptom से थोड़ा बहुत आया है, ठीक है तो आप इसमें कुछ भी टिक ना करें जादा तर रोगों को तो नहीं आया हो तो बैटर है, नहीं आया है तो आपको बिलकुल भी कुछ भी नहीं करना है सीधा खाली छोड़ देना इनको, ठीक है बिलकुल भी कुछ नहीं करना है, खाली छोड़ दो दूसरा, been in close contact with a confirmed case of COVID-19 आप COVID-19 के किसी confirm case के contact में रहे हैं, तो आपको mark करना है, नहीं तो आपको blank छोड़ देना है कुछ भी नहीं करना है अगला देको, not been in close contact with a person suffering with COVID-19 and not under mandatory quarantine इसमें आपको right mark करना है खीक है, इसमें आपको mark करना है क्योंकि आप पिछले कुछ दिनों में COVID-19 के किसी patient के संपर्क में नहीं रहे हो, ये पूछा है आपको mark करना है खीक है, travel the following cities, countries in last 14 days prior to arriving the center अब need की तैयारी कर रहे हो, तो obviously बात है, पिछले दो week में कहीं पर किसी city या फिर country में travel नहीं करा होगा, नहीं करा है तो बिल्कुल blank छोड़ दो, कुछ भी नहीं करना है ये देखो, चीज़ों blank छोड़नी है dash लगा रहा हूँ मैं है, मतलब आपको dash भी नहीं लगाना है, blank छोड़ना है आपको बस एक यहाँ पर right mark करना है ठीक है, इसके बाद में यह सारी चीज़ आपको blank छोड़नी है, कुछ मतलिकना न मैं आपको यहाँ पर blank का मतलब बता रहा हूँ कि यह dash कर देना पर आपको कुछ भी नहीं करना है, ठीक है अब आज आते है important चीज़ों के बारे में इसमें candidates photo same as uploaded on the application form to be pasted before reaching the center इसमें आपकी passport size photo लगेगी, ठीक है, जो आपने आपके पहले need के form में लगाई है वो ही photo लगेगी, passport size होनी चीए exam में आने से पहले लेके आना लगा के आना, ठीक है, इसके बाद में candidates left hand thumb impression ठीक है, यहाँ पर आपको left hand thumb impression लगाना है, ठीक है to be put before reaching the center exam center में आने से पहले ही घर से लगा के लेके आना है candidates parents signature यहाँ पर आपके parents के signature होंगे आपके mother, father के साथ अगर आप रहते हो, तो well and good है अगर आप quota तैयारी कर रहे हो जैसे और आप दिल्ली में आपके mother, father है तो आपको माजाने की जरूत नहीं है, आपको किसी भी आपसे जो बड़ा है, जो भी आपका कारजन है, वहाँ से signature करवा सकते हो आप PG के मालिक से भी करवा सकते हो, कोई issue नहीं है इस मेरा, candidate signature to be signed on the day of examination presence of invigilator only यहाँ पर आपके sign होंगे, invigilator की presence में होंगे, यह सारी चीज़े तो आपकी खुद से करवा किलानी है, पहले से घर से हैं ना, यह चीज़ आपकी invigilator की presence में होगी, यह पहले से signature मत कर लेना इसके बाद में अगली चीज़ है अगली चीज़ है आपका देखो, यह पहले आपका जो postcard side जो photo है अब आपको space जाज़ा दिख रहा होगा ठीक है, पहले जो space आया था, अभी जो इसके बाद में यह देखो, invigilator signature होगे और यहाँ पर candidate signature होगे candidate के जितने भी signature होगे, वो invigilator की presence में होगे घर से कुछ नहीं करके लेगे जाना है यह तो obvious सी बात है, फोटो और आपके जो थम impression है वो तो घर से लगा के जाओगे क्योंकि इतना time नहीं होता, वहाँ पे तो यह तो घर से करने के काम है parents के signature भी घर से करा के लेके जाना है और खुद के signature आपको महीं करने है invigilator की presence में करने है इसके बाद में मैं दो important point बता देता हूँ आपको जरूर से लेके आना है admit card भी लेके आना है और आपको यह performa वाला भी लेके आना है जिसमें आपकी जो photograph है वो paste होनी चीए if he or she does not bring this then he or she will not be allowed to sit in the examination and sell lead to his or her disqualification आपके exam देने नहीं दिया जाएगा अगर आप यह सारी चीज़ें नहीं लेके जाते हो it is mandatory to hand over this to invigilator आपको यह सारी चीज़े hand over करके आनी है invigilator को साथ में paper के साथ में घर नहीं लेके आ जानी है ठीक है नहीं तो आपको दिक्कत हो जाएगी यह सारी चीज़े आपकी responsibility है कि आप उसको hand over करके जाए इसके बाद में यह सारी चीज़े आपकी solve हो गई आपको यह पता लग गया कौन कौन से आपको entry करनी है कैसे कैसे entry करनी है कौन सी entry exam में करनी है कौन सी end exam में जाने से पहले करनी है और आपकी postcard size जो फोटो है उसका भी issue resolve हो गया वापस से admit करना हो अगला जो है आपकी कौन से ऐसे document है जो आपको compulsory लेके ही जाने है अगर उन में से कुछ भी miss हुआ तो आपको exam देने नहीं दिया जाएगा तो उनकी list में बता देता हूँ ठीक है उनकी list देखो आपको सबसे पहले admit card तो compulsory लेके जाना ही जाना है आपको passport size photo जो चिपका के लेके जानी है आपको कोई भी doubt हो आप मेरे से comment section में बोच सकते हो मैंने सारे doubt आपके मुझे लगता है solve कर दिए कौन कौन सी entry कब करनी है क्योंकि इंसान थोड़ा सा जादा conscious हो जाता है जब खुद का एक्जाम देने जाता है तो एक बार ये वीडियो देख लोगे तो सारी दिक्कते दूर हो जाएंगे सारे जो भी doubts है वो clear हो जाएंगे फिर भी को doubt रहता है comment section में पूछ सकते हो वीडियो को like कर दीजिए अपने friends के साथ share कर दीजिए जो नीट का एक्जाम दे रहे और बिल्कुल confident होके पढ़ाई करिए बिल्कुल भी panic लेने की ज़रूत नहीं है और भी कुछ वीडियो important वीडियो एक्जाम से related अभी मैं एक दो तीन दिन में बनाने वाला हूं जो आपक वाचिंग मिलते हैं किसी अगले वीडियो में बाई all the best